चाइना अपनी इकोनॉमी को फर्दर स्लो डाउन से रोकने के लिए और बूस्ट देने के लिए हो सकता है टैक्स कट का रिजीम लेके आए, जिसका सीधा सीधा इंपैक्ट सेफ हेवन असेट्स पे देखने मिला कल। gold और silver में एक सुस्ती का माहौल रहा। gold $1300 की ऊंचाइयों को ना छूते हुए आसपास ही ट्रेड कर रहा है काफी दिनों से, और silver भी वही माहौल है। तो हम देखने जाए तो अभी डॉलर इंडेक्स में कल एक उछाल देखने मिला। डॉलर इंडेक्स लगभग 96.50 97 डॉलर्स के आसपास जाके एक रेजिस्टेंस फील करेगा। हो सकता है डॉलर इंडेक्स कुछ आने वाले दिनों में इसी ब्रॉड रेंज में ट्रेड करता पाया जाए। वही अगर हम ब्रेंट की बात करें, ब्रेंट में चाइना के न्यूज के बाद थोड़ी सी बाइंग देखने मिली। ब्रेंट को जो फ्रेश रेजिस्टेंस है वो समवेयर अराउंड $60 to $50 के आसपास मिलना चाहिए। अगर हम देखने जाए आने वाले दिनों में ब्रेंट में भी एक कंसोलिडेशन की जोन की आशा रखी जा सकती है। ओवरऑल यहाँ पर बाइंग भी है, but at the same time जो सप्लाई का कंसर्न है उसके चलते हुए यहाँ और इकोनॉमी स्लो डाउन का जो कंसर्न है उसके चलते यहाँ मिला जुला ट्रेडिंग देखने मिल सकता है। अगर यही भारतीय वायदा बाजारों की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया था, gold में एक बाइंग की जो रेंज बन रही थी 32,200 के टारगेट के लिए, लगभग कल उसे gold ने अचीव कर लिया था। उपले स्तरों में 32,300 का एक रेजिस्टेंस बन रहा है। अगर आपने यहाँ पे ट्रेड लिया है तो 32,000 के स्टॉप लॉस से आप अपना ट्रेड बनाए रखें या अपने एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ gold में मुनाफा वसूली भी कर सकते हैं। silver की जहां तक बात है, silver में अभी जो रेंज ब्रेकआउट की एक्सपेक्टेशन थी वो फिलहाल नहीं हुई है। अगर आपका silver में ट्रेड है तो 39,000 के स्टॉप लॉस के साथ आप silver में बने रहें। अगर आपने फ्रेश ट्रेड नहीं लिया है तो मुझे ये लग रहा है कि एक दो दिन के लिए रुकना चाहिए, देखना चाहिए silver में कहाँ पर ट्रेड बन रहा है। वैसे ओवरऑल मुझे ये लग रहा है कि बाइंग साइड पर रहना ज्यादा मुनासिब होगा, बट अभी फिलहाल यहाँ पे जो रेंज ब्रेकआउट है वो हुआ नहीं है। तो gold और silver में भारतीय बाजारों में रुपए के चलते एक तेजी का माहौल है जो बना रहेगा।